नमस्कार किसान भाइयों, ये पीली सतावर की पौध हमारे पास तैयार हो चुकी है। आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं और ये पौधा लगभग पाँच महीने का पूरा हो चुका है और आप देख सकते हैं और ये नर्सरी खेत में लगने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है और इधर थोड़ा हल्का है पौधा। ये बीज थोड़ा लेट डला था, इसीलिए इधर हल्का है पौधा और ये बीच में देख सकते हैं, इधर बिगड़ा हो चुका है पौधा और थोड़ा पीलापन है, जैसे बिलाट कहते हैं, देख सकते हैं वीडियो में। ये भी कुछ समय बाद तैयार हो जाएगा और अभी बारिश हो चुकी है। बारिश होने के कारण इसमें पानी भर गया है नालियों में, देख सकते हैं वीडियो में किसान भाइयों, ये देख सकते हैं। करीब पचास से साठ हज़ार पौध अभी हमारे पास तैयार हो चुकी है। अगर किसी किसान भाई को अभी खेत में लगानी हो सतावर की पौध तो वो हमसे उचित रेट में खरीद सकते हैं। ये पौधे की हाइट लगभग आधे फीट से एक फीट हो चुकी है। ये वीडियो में आप देख सकते हैं। ये देखिए, और काफ़ी अच्छा पौधा है, देख सकते हैं, बिल्कुल पूरा ग्रीन है। ये देखिए, बारिश होने के कारण थोड़ी इसमें गीली हो गई है, देख सकते हैं, और नाली नाली पानी भरा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। और अभी सतावर का लगाने का सीजन चल रहा है। अभी आप सतावर की खेती आसानी से खेत में लगा सकते हैं। सतावर की पौध आप जुलाई से लेकर सितंबर तक आप लगा सकते हैं खेत में। और ये 18 महीने की खेती होती है किसान भाइयों, यानी कि डेढ़ साल डेढ़ साल में आप फसल खोद कर निकाल सकते हैं और बिक्री कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं नर्सरी इस तरीके से डली हुई है। और किसान भाइयों, अगर कोई भी किसान भाई को सतावर की खेती की कोई भी जानकारी चाहिए हो तो हमारा दिया गया नंबर है, आप इस पर कॉल करके सतावर की संपूर्ण जानकारी हमसे ले सकते हैं। और आपको हम पौधा उखाड़ के दिखा रहे हैं, इसमें फिंगर कितने हो गए हैं। पौधा अभी उखाड़ा जा रहा है, जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे हैं किसान भाइयों। और अभी मिट्टी में गीलन है, इसीलिए ये हाथों से उखड़ गया है पौधा। आप वीडियो में देख सकते हैं, इसमें आपको फिंगर दिखा रहे हैं हम, एक पौधे में फिंगर कितना हुआ है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इसकी अभी मिट्टी हिलाई जा रही है, ये आपको हम दिखा रहे हैं, ये देख सकते हैं वीडियो में। जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे हैं, इसमें दो हो चुके हैं फिंगर और इसमें पाँच हो चुके हैं। वीडियो में देख सकते हैं किसान भाइयों, इस तरीके के पौधे हैं, कुछ कम फिंगर हैं, कुछ में ज़्यादा हैं। और जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं, जो बीच में है ये सिंगल का है, ये निकाल दिया जाता है और बाकी सब पौधे की काउंटिंग की जाती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।